तो यहां पर यार मैंने कुछ दिन पहले Redmi Note 7 के लिए एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको दिखाया था कि Android 10 किस तरीके से Android Q जिसको बोलते हैं किस तरीके से आप अपने Redmi Note 7 में इंस्टाल कर सकते हैं लेकिन यार उसमें बहुत सारे कमेंट आये थे कि Note 6 Pro पे भी उसका सेम वीडियो ऐसा बनाओ बनाओ लेकिन मैं आपके लिए बनाता हूँ तो आप लोग देखते नहीं हो तो मैंने सोया चलो बना ही देते हैं देखना होगा तो देखी लोगे तो फिलहाल मैं आज आपके लिए लेकर आगया हूँ Redmi Note 6 Pro के लिए Android 10 का वीडियो किस तरीके से इंस्टाल कर सकते हूँ क्या क्या फीचर मिलता है कैसा है तो चलिए सब वीडियो में दिखाता हूँ और उससे पहले यार प्लीज अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो नी यहां पर सबसे पहले आपको दिखा दूँ तो बैक चलके तो सबसे पहले आप देख सकते हो कि डिवाइस नेम Redmi Note 6 Pro है और काफी अच्छा यहां पर आपको यह दिया गया है किस तरीके से इसको फ्लैश करना है मैं लास्ट के वीडियो के अंड में आपको डाल बता और यहां पर आपको Android version दिखा दूँ तो 10 देखने को मिलता है Android version 10 और Android security level अगस्त 1 का साधी सार Google system update 2019 की आपको मिल जाएगी kernel की बात करें तो यहां पर King Arrow X का kernel मिलता है और build Irfan GSI tools से बनी हुई यहां पर आपको देखने को मिलती है तो सबसे पहले यहां पर आपको home screen दिखा दूँ तो इस तरीके की आपको home screen as usual आपको Android 10 की देखने को मिलती है यहां पर volume bar आपको इस तरीके का देखने को मिल जाता है जिसमें आप यहां पर अपनी setting का भी यहां पर icon दिलता है और volume इस तरीके से नीचे open होता है जो की नया आपको I think देखने को मिलने वाला है जल्दी यहां पर आप see more करके पूरा sound का setting भी open यहीं से कर सकते हो तो यह चीज आपको एक नहीं मिलती है उसके लवा यहां पर यह गूगल नाओ वाला subscription आपको as usual पहले की तरह ही मिलता है और आप simply यहां पर प्रेस करके रखेंगे तो आपको जो three dot में home screen setting वगएरा देखने को मिल जाती है यहीं पर widget वगएरा भी आपको देखने को मिल जाएंगे और बात करें wallpapers की तो live wallpaper इसके अंदर देखने को मिलता है यहां पर उपर से नीचे आपको दिखाओं तो quick toggle में तो quick toggle आपको इस तरीके के देखने को मिलते हैं यहां पर आप यहां पर इसको अपने हिसाप से set कर सकते हो लगा सकते हो तो उसको option मिल जाता है यहीं पर direct आप setting में जा सकते हो setting में सबसे पहले पी एचेश travel setting देखने को मिलेगी जिसका आपको कोई use नहीं है दूसरा option आपको network वगेरा देखने को मिलता है जो की काफी अच्छे से work कर रहा है बग वगेरा कुछ भी आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलते हैं और यहां पर Bluetooth connected device वगेरा दिखा देगा battery percentage यहां पर आपको देखने को मिल जाती है फिलाल मुझे battery backup के बारे मैं नहीं पता क्योंकि मैंने अभी तो उसको जादा time use नहीं किया है तो देख सकते हो last charge 48 minutes अगो आपको देखने को मिलता है battery percentage आप enable कर सकते हो तो उसका भी option आपको as usual देखने को मिल जाता है तो वो चीज भी काफी अची चीज यहां पर रहती है battery saver adaptive battery भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है battery use का आपको stat भी यहां पर देखने को मिल जाता है जो कि काफी अची चीज है next second बात करें तो यहां पर display वगेरा में आपको brightness level night light देखने को मिलती है और adaptive brightness जो कि आपकी work करती है उसे के साथ साथ wallpaper का option मिल जाता है जो कि पहले ही दिखा चुका हूँ और आपको यहां पर dark theme का भी option आपको देखने को मिलता है जिससे आप यहां पर dark theme यूज कर सकते हो और आपका fully पूरा dark हो जाता है जो कि काफी अच्छी चीज यहां पर दी गई है कि आप dark theme भी easily use कर पाओगे उसके लावा font size का option मिलता है display size का option मिलता है और यहां पर screen saver clock भी आपको देखने को मिलती है तो यह चीज भी काफी अच्छी है उसके लावा lock screen display में यहां पर आपको setting करने का option मिल जाता है जिसको आप पूरी तरीके से set कर सकते हो यहां पर notification है lock screen message है या lock or down option है उसके लावा now planning songs का भी आपको option देखने को मिल जाता है उसके लावा एक कपसी अच्छा option है यह जो always on वाला है यह अब आपका lock screen display के अंदर ही आजाता है जिसमें आप always on option को यहां पर देख सकती हो तो always on option भी इसके अंदर work करता है always on display जो आप यहां पर देख पाऊगे अपने screen पे जो कि काफी अची तरीके से आपको यहां पर देखने को मिलती है बात करों तो fingerprint से ही आप यहां पर directly इसको unlock कर सकते हो जो कि काफी अच्छा option यहां पर आपको देखने को मिलता है कि fingerprint भी और साथी साथ face unlock भी working मिलता है यहां पर मैं आपको always on display दिखा रहा था जो कि मैं दिखाना भूल गया तो यही चीज यहां पर आपको देखने को मिलती है time मिल जाएगा date मिल जाएगा नीचे battery percentage भी आपको देखने को इसी के अंदर मिल जाती है और काफी अच्छे से work कर रहा है बात कर लें devil tap to wake की तो यह bug है devil tap to wake आपका यहां पर work नहीं करता है तो उस चीज को आप शोड़ सकते हो लेकिन यहां पर direct fingerprint से unlock हो जाता है जो कि काफी अच्छी चीज यहां पर देखने को मिलती है उसके लावा sound वगयरा की बात करें तो पूरे आपको setting मिलती है sound system की जिसमें आप alarm volume वगयरा आप देख सकते हो उसके लावा default notification sound, touch sound, vibration sound सब चीज आपको easily work करती होई मिल जाएगी और बात करने हाँ पर previously की तो यहाँ पर show, password, autofill वगयरा Google का सब चीज आपको देखने को मिलता है ads वगयरा सब चीज का आपको diagnosis phone के अंदर ही मिल जाएगा location आ जाते हैं उसके लावा हमको security के अंदर जैसे कि मैंने आपको पहली बता है screen lock आपको देखने को मिलता है fingerprint lock and smart lock के अंदर आपको face unlock भी देखने को मिल जाता है जो की buggy है थोड़ा ठीक ठाक work करता है करता तो ही उसके लावा यहाँ पर आपको कुछ और भी option देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर आजाए नीचे तो digital well-being भी आपको इसके अंदर देखने को मिलता है latest वाला और accessibility में आपको भी कुछ option और भी देखने को मिलते हैं जैसे vibration का haptic feedback mono audio आप यहाँ से कर सकते हो वह चीज भी आपको इसके अंदर मिल जाती है अब यहाँ पर आजाएं systems में तो यहाँ पर आपको कुछ gestures के option देखने को मिल जाते हैं जैसे कि swipe fingerprint for notification तो आप simply fingerprint से swipe down करोगे तो notification open हो जाएगा तो यह चीज आपको change कर सकते हो अपने साब से two button navigation बना सकते हो या gesture navigation जो कि android 10 में आपको नया देखने वाला है वह चीज भी आपको इसके अंदर देखने को मिलती है तो यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके से आप इसको यहाँ से उपर करके उपर कर सकते हो और यहीं अगर आपको बैक करना है तो बैक भी आप इसी तरीके से गर सकते हो यह मिय वाले के श्याश्य आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं जो कि काफी चीज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी और काफी अच्छे से आप इसको तो देखी सकते हूँ यह आपको देखने को मिलता है टिप्स और ट्रिक्स वगरा यह सब देखने को मिल जाएगा बात कलने कैमरा की तो जी हाँ गूगल कैमरा आपके इसके अंदर वर्क करेगा और कौन सा गूगल कैमरा आपको यूज करना है नोट 6 प्रो के लिए तो उसका भी लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूगा यहाँ पर अगर आपको प्रिक्चर क्लिक करके दिखाऊं तो काफी अच्छी देखने को मलती है फिलाल तो मैंने ऐसे ही गूगल कैमरा कोई भी डाल दिया है लेगिन जो में इसका वर्किंग है नया लेटेस् मैनुल कैमरा यहाँ पर टेस्ट भी आपको दिखा देता हूं कितनी का मिविल्टी है तो देख सकते हो सब चीज आपकी यहाँ पर इसली वर्क करेगी काफी अच्छे से चलेगा यह चीज भी आपको इसके अंदर मिलती है यहाँ पर कोई चीज आपको गूगल एप्स वग gracious आपके फोन के अंदर डेखने को मिलता है और अपने फान के अंदर इसको कर सकते हो तो सबसे साधी साधी नथे चीज बता दूँं कि आपके फोन के अंदर TWRP recovery इंस्टॉल होनी चाहिए कोई सी भी recovery हो बैदिक हो औरिंज फॉक्स हो इंस्टॉल होनी चाहिए किस तरीके से इंस्टॉल करना है उसका link मैंने आपको नीचे description में दे दिया है वीडियो मैंने उसमें full explain कर रहा है किस तरीके से आपको install करना है note 6 pro के अंदर तो आप जाके उसको check out कर सकते हो अपने phone के अंदर install करना काफी जाधा easy आपको यहाँ पर देखने के लिए रहता है कोई भी यहाँ पर आपको difficulty नहीं आएगी आप install कर पाऊगे तो उसको install करने क के लिए बूट लोडर वगरा अनलॉक होना चाहिए यह common सी चीज है साइसे एक चीज बताना भूल गया कि यहाँ आपको notification डिफॉल्ट वाले देखने को मिलता है जो की काफी अची चीज है कि आपको अलग से notification देखने के लिए बारबस को ओपन नहीं करना पड़ता है जो क जाके check out कर सकते हो अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप मेरे telegram group को join कर सकते हो साथी साथ comment section में भी पूछ सकते हो तो चलिए आपको दिखाता हूं install किस तरीकिसे इसको आपके अपने tulip Redmi Note 6 Pro में करना है सो install करना आपके Redmi Note 6 Pro में काफी ज्यादा easy है सबसे पहले है जैसे मैंने आपको बताया टीरोल अरपी recovery आपके फोन इंस्टाल होनी चाहिए जिसको कैसे करना है उसका link मैं आपको description में दे दूँगा अगर आपके फोन में टीरोल अरपी recovery इंस्टाल है तो अब आपको आगे बढ़ना है फोन में अपने ये दो फाइल डाउंडूट करने की तरफ जिसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा एक फाइल आपको देखने को मिलती है Android 10 fix zip और दूसरी फाइल मिलेगी जो की main है Android 10 view, su, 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 u, u, zip देखने को मिलती है जिसको आप यहाँ पे restore करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने T2RP के folder में जाना है यहाँ पे मेरे पास fox recovery है तो यहाँ पे मेरे नाम fox recovery का folder बना हुआ है आपके पास अगर दूसरी recovery है तो आपके में T2P recovery नाम से folder बना होगा उसके अंदर आपको open करना है और यहाँ पे आपको एक folder create करना है backups नाम से यहाँ पे दियान रखिए backups आप full capital letter में लिखें जो इसा मैं गलती कर रहा हूँ आपको capital letter में लिखना है मेरी तरफ छोड़े letters में मत लिखेंगा यहाँ पे आपके अलग-अलग folder हो सकते हैं तो आप search कर लेना आपका T2P का कौन सा folder है अब हमको जाना है फाइल जो आपने download करी है Android 10 की EU वाली उसको select करके आपको flash करना है extract करना है आपको उसी folder के अंदर जो कि अभी आपने बनाया है backup नाम का उसके अंदर जैसे ही आपका fully extract हो जाता है आपको उसके अंदर कुछ इस तरीके का file देखने को मिलेगा जिसके अंदर एक file और रहेगा उसके अंदर काफी सारे file आपको देखने को मिल जाएंगे, तो यह चीज यहाँ पे एतिक complete हो गई, अब आपको आपके phone को recovery mode में boot करना है, इतना आप ने कर लिया तो अब आपको simply tool और पी recovery mode में अपने phone को boot करना है, यहाँ पर मैं system update में जाके reboot update करके boot कर रहा हूँ, आप चाहें तो volume up button, साथी साथ power button को एक साथ press करके भी reboot कर सकते हैं, जो भी आपको method सही लगे, मैं यहाँ पे बिना button को use करे करता हूँ, जो की काफी easy रहता है तो आप भी वो method को use कर सकते हैं, यहाँ पे आ गए है orange fox recovery में, इसमें सब से पहले आपको wipe में जाना है, और सब चीज़ को select कर देला है, data, cache system वगेरा को, यहाँ पे आप internal storage, vendor और crest को select नहीं करेंगे simple wipe, swipe to wipe आप कर देंगे यहाँ पे आपका हो जाएगा and again back जाएगे, अब आपको यहाँ पे backups के option में जाना है, यहाँ पे आपने जो file extract करी थी Android 10 वाली वहाँ पे देखने को मिल जाएगी अब यहाँ पे आप उस पे टैप करना है, उस तरीके का option मिलेगा, simply swipe to wipe आपको करना है, और आपकी flashing यहाँ पे शुरू हो जाएगी, यह simple सा आपको method मिलता है अगर कोई भी आपको दिक्कत आती है तो telegram group का link आपको नीचे description मिल जाएगा आप join वहाँ कर सकते हैं अगर कोई भी दिक्कत है तो वहाँ पे आप पूछ सकते हैं यहाँ पे जैसे ही flash हो जाती है आपको simply reboot system में click करना है reboot system में click करने के बाद आपको थोड़ा time लगेगा पांच मिनट तक लग सकता है आपके phone को boot होने में तो उसमें कोई भी घबराएगा नहीं जैसे ही आपका phone Google के boot logo में आ जाता है उसके बाद आपको यहाँ पे इसकी home screen देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे सतक रहे है कुछ भी मत करीगा यहाँ पे आपको simply उसके बाद क्या करना है तो जो आपको दूसरी file देखने को मिली थी ना आप उस file को flash करने का time आ गया है तो जैसे ही यहाँ पे आपको यह Google का logo मिल जाए Google के logo के कुछ ही second बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपकी Android 10 की lock screen जैसे ही यह lock screen आ जाती है power button और साथी साथ volume up button को 2 minute तक दवाए रहे है इस से आपका phone directly आपका जो की TDRP mode है उसमें boot हो जाएगा तो इस तरीके से आपका आज जाएगा अब आपका phone TDRP में boot होने लगेगा तो इस तरीके से आपको TDRP में जाना है then आपको यहाँ पे simply जो आपने file download करके रखी थी Android 10 fix वाली उस file को आपको flash करना है अगर आप उस file को flash नहीं करेंगे तो maybe maybe हो सकता है आपके phone के अंदर कुछ ना कुछ problem रहे यहाँ पे आपकी phone की padding सही ना रहे उपर कुछ ना कुछ problem आपको मिल सकती है तो simply जैसे ही TDRP mode में boot हो जाता है आपको file में जाना है यहाँ पे आपने जहाँ भी इस file को save करके रखा है अपने phone के अंदर download करके उस file को select करना है यहाँ पर मैंने यहाँ पर नीचे है तो उसको मैं open कर लेता हूँ simply open करने के बाद swipe to wipe आपको करना है swipe to flash वाला यहाँ पर देख सकते हो Android 10 fix zip आपको यह देखने को मिलता है इसको ज़रूर flash कर देना वरना आपके phone में bugs बगेरा आते रहेंगे install हो जाएगा उसके बाद simply आपको reboot to system में आपके tap करना है नीचे और आपका काम हो गया अब जाके आप enjoy कर सकते हो Android 10 अपने Redmi Note 6 Pro में दुबार मत कहना है कि या Redmi Note 6 Pro पर वीडियो नहीं बनाते हो तो कि आपके लिए लेके आता रहता हूं तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज या like share जरूर कर देना काफी अच्छा motivation मिलता है अगर आप live कर देते हो like कर देते हो चैनल को subscribe भी जरूर कर देना subscribe करी रहे हो तो घंटे का इकन भी आएका उसको जरूर से दबा देना सभी download links आपको description में मिल जाएंगे और अगर आपको इस तरीके से Android system वाला कोई error दिखाए न तो उसको ignore करना यह first time ही आपको देखने को मिलता है और कुछ आपको यहाँ पर problem नहीं है बस आपका काम हो ग अगर प्राइ़ आपको ये चोग्थ दूटे चैने मिलता है रहे इक ता, जरूंगे रहेल स्थित्वार डわか찌तरने को जम्टेकर सूंगे रहे हैं रहे हैं और देहें है प्राइ़.